स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। भूगोल जो भौगोलिक चिंतन बुक है भूगोल की, उसका महत्वपूर्ण टॉपिक है एल्सवर्थ हंटिंगटन। ये जो है यूएसए के विचारक थे, यानी संयुक्त राज्य अमेरिका के विचारक थे, जिनका जन्म 1876 में हुआ था और इनकी मृत्यु भारत की आज़ादी के वर्ष यानी सन उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई थी। फ्रेंड्स, ये जलवायु से संबंधित थे, यानी जलवायु के बारे में काफ़ी जो है वो जानकारी इन्होंने प्रदान की है। इन्हीं के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। काफ़ी जो बार है वो इनसे प्रश्न पूछे गए हैं, इससे संबंधित प्रश्न है वो कई बार एग्जाम में आई है। तो चले स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इनका तथ्य है, हार्वर्ड विश्वविद्यालय में डेविस का शिष्य, यानी ये डेविस के शिष्य थे जिन्होंने अपरदन की संकल्पना दी थी डेविस, उनके ये शिष्य थे एल्सवर्थ हंटिंगटन। ये निश्चयवादी विचारधारा के कट्टर समर्थक थे, यानी ये मानते थे कि प्रकृति ही सब कुछ है। हंटिंग्टन या दूसरा महत्वपूर्ण तथ्य जो है वो है कि हंटिंग्टन है, इन्होंने मानवीय क्रियाकलापों पर जलवायु के प्रभाव को बड़े विस्तार से स्पष्ट किया है। यदि कहीं किसी वैज्ञानिक द्वारा जलवायु से संबंधित तथ्य आता है तो उसका 95% उत्तर है वो हंटिंग्टन ही होता है। तो बड़े विस्तार से स्पष्ट किया है। वह उच्च कोटि के वैज्ञानिक थे, भूगोलवेत्ता थे और जलवायु वैज्ञानिक थे। तो ये हमें हंटिंग्टन के बारे में है वो चीज़ें ध्यान में रखनी है। ये येल विश्वविद्यालय के अंदर जो है वो भूगोल के प्रोफेसर रहे थे। यदि आप नॉलेज रखते हैं तो हमें कमेंट में बताइए कि येल विश्वविद्यालय कहाँ है। जलवायु से संबंधित या अन्य तथ्यों से संबंधित जो है वो हंटिंग्टन की मुख्य जो विचारधाराएं हैं वो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि हंटिंग्टन ने इन विचारधाराओं के साथ है वो अपने सिद्धांत को दिया था। तो चलिए पढ़ते हैं इनकी विचारधाराएं। तो उनकी जो विचारधाराएं हैं उनसे संबंधित जो पहला तथ्य है वो है कि जलवायु परिवर्तन का प्रभाव इतिहास और सभ्यता पर पड़ा है। यानी इतिहास पर भी जलवायु परिवर्तन का प्रभाव रहा है और मानव सभ्यता पर भी जलवायु परिवर्तन का प्रभाव रहा है। सभ्यता के विभिन्न स्तर है वो विशिष्ट जलवायु प्रदेश से ही संबंधित है, यानी इन्होंने हर तथ्य को जलवायु से जोड़ा है। चक्रवातों से प्रभावित मौसम मनुष्य के लिए स्फूर्तिदायक होता है। हंटिंग्टन ने बताया है कि चक्रवातों से जो प्रभावित मौसम होता है वह मनुष्य के लिए स्फूर्तिदायक होता है, यानी वह मनुष्य को स्फूर्ति प्रदान करता है और हम चक्रवात को आपदा मानते हैं। तो इन्होंने जो है वो ये तथ्य बताया है। इनका चक्रवात से तात्पर्य है, इनका चक्रवात से तात्पर्य है जो बड़े चक्रवात, यानी जो तेज तीव्र टोर्नेडो है, ऐसे चक्रवात नहीं जैसे भारत में मानसून चक्रवात आते हैं, जैसे पश्चिमी भूमध्य सागरीय चक्रवात आते हैं, तो ऐसे चक्रवात है वो इन्होंने जो है वो स्फूर्तिदायक बताए हैं।
सभ्यता के क्षेत्र ठंडी जलवायु की ओर खिसकते हैं, यानी गर्म जलवायु की अपेक्षा ठंडी जलवायु की ओर है वो सभ्यता युक्त लोग हैं वो अधिक रहते हैं, उनकी संख्या अधिक रहती है। ये सही भी है, इसीलिए शीतोष्ण कटिबंध में सबसे ज़्यादा लोग हैं वो निवास करते हैं। अधिक ठंडी भी नहीं होनी चाहिए। सभी सभी क्रियाओं पर जलवायु का प्रत्यक्ष प्रभाव होता है और इन्होंने इसी प्रभाव का जो है वो नौ पुस्तकों के अंदर अध्ययन किया है। इन्होंने विश्व को मृदु और क्रूर जो क्रूर जलवायु प्रदेशों में बांटा है। ध्यान रखना, मृदु और क्रूर दो जलवायु प्रदेशों के अंतर्गत इन्होंने बांटा है। 20 डिग्री तापमान उच्च कोटि के शारीरिक विकास हेतु अनुकूल है, यानी अनुकूल तापमान है वो 20 डिग्री सेंटीग्रेड माना है। यह यूएसए के न्यू इंग्लैंड, यूके यानी यूनाइटेड किंगडम में पाई जाती है। इसके विपरीत उष्णकटिबंधीय जलवायु के कारण है व्यक्ति है वो शुष्क, अकुशल और डरपोक होते हैं। यानी उष्णकटिबंधीय जलवायु में रहने वाले की ये विशेषता बताई है कि वे जो हैं वो अकुशल होते हैं और डरपोक होते हैं, डरपोक होते हैं। नेक्स्ट है, सर्वोत्तम जलवायु वह होती है जिसमें विविधता हो, तापमान की उचित सीमा हो, अर्थात 20 डिग्री से 21 डिग्री सेंटीग्रेड या 70 डिग्री फ़ारेनहाइट तापमान की उचित सीमा होती है, वह जलवायु प्रदेश है वो जो है वो सर्वोत्तम जलवायु वाला होता है। यह इन्होंने माना है हंटिंग्टन ने। जो जलवायु से संबंधित है वो भूगोल के अंदर कई पुस्तकें हैं वो लिखी थी। इनकी 28 पुस्तकें हैं वो कुल, यानी 28 पुस्तकें लिखी थी, जिनमें जो मुख्य पुस्तकें हैं जो बार बार पूछी जाती है उनके बारे में हम पढ़ लेते हैं। तो इनकी जो सबसे पहली महत्वपूर्ण पुस्तक है जो सबसे ज़्यादा बार पूछी गई है वो है एशिया के स्पंद, द पल्स ऑफ एशिया. यह 1907 में लिखी थी। इसमें सूखे की अवधि को ऐतिहासिक ऐतिहासिकता से जोड़ने का प्रयास किया था। साथ ही खाना बदोश जातियां हैं उनका विवरण है वो भी द पल्स ऑफ एशिया में है। तो ये दोनों ही तथ्य हमें ध्यान में रखने हैं। दूसरी पुस्तक है वो है पुस्तक सभ्यता व जलवायु। यह सिविलाइजेशन एंड क्लाइमेट है। सिविलाइजेशन के डेवलपमेंट के लिए शीतोष्ण कटिबंधीय जलवायु को उपयुक्त माना गया है इस पुस्तक के अंदर, ये हमें ध्यान में रखना है। तीसरी इनकी जो महत्वपूर्ण पुस्तक है वो है मानव भूगोल के सिद्धांत। मानव भूगोल के सिद्धांत है वो कई व्यक्तियों ने पुस्तक है वो लिखी है, कई भूगोलवेत्ताओं ने लिखी है, जैसे इन्होंने भी लिखी है, ब्लास ने भी लिखी है। तो मानव भूगोल के सिद्धांत है वो इन्होंने 1920 में दो भागों में लिखी थी। इनका तथ्य ध्यान में रखना है, मानव भूगोल भौतिक वातावरण तथा मानव के क्रियाकलाप एवं गुणों के मध्य संबंधों की प्रकृति एवं उनके विशेष उनके वितरण से संबंधित है। मानव भूगोल क्या है? भौतिक वातावरण तथा मानव के क्रियाकलाप एवं गुणों के मध्य संबंधों की प्रकृति और उनके वितरण वितरण से संबंधित है।
अगला जो इनका पुस्तक है वो है पीएचडी मिली थी, जिन जिन पर इनको शोध डिग्री मिली थी, फिलिस्तान एवं उसका रूपांतरण या फिर पैलेस्टाइन और उसका रूपांतरण, सन 1911 में इन्होंने ये पुस्तक लिखी थी। इनकी नेक्स्ट पुस्तक है सभ्यता के मुख्य स्रोत। सभ्यता के मुख्य स्रोत है वो इनकी नेक्स्ट पुस्तक है। हंटिंग्टन के कार्य जो है अंतिम बुक है इनकी सभ्यता के स्रोत। उसके बाद हम हॉडसन का एक कथन बताते हैं जो कि हंटिंग्टन के लिए कहा गया था। हंटिंग्टन के कार्य में इतिहास एवं भूगोल का समागम है। हंटिंग्टन के कार्य में इतिहास एवं भूगोल का समागम है। नेक्स्ट, हंटिंग्टन के संबंध में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं वो पढ़ लेते हैं। ये हंटिंग्टन के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी मैंने आपको बता दी है। इनके बारे में कुछ जो महत्वपूर्ण तथ्य है उनकी चर्चा हम कर लेते हैं, जो काफ़ी बार पूछे जाते हैं और पूछे भी गए हैं। हंटिंग्टन ने जलवायु चक्र का संबंध यूनानी सभ्यता के सुनहरे काल तथा पश्चिमी यूरोप में संस्कृति के नवजागरण से जोड़ने का प्रयास किया था। यानी इन्होंने जो जलवायु का संबंध है वो यूनानी सभ्यता के सुनहरे काल और पश्चिमी यूरोप में संस्कृति के नवजागरण से जोड़ने का प्रयास है वो किया था जलवायु चक्रण के संबंध का। मेसोपोटामिया, चीन सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता, मिस्र आदि सभ्यता नदी वाली मृदु जलवायु के पास में विकसित हुई है। ये भी हंटिंग्टन के तथ्यों को स्पष्ट करता है। हंटिंग्टन के विचार विचारों को कुछ विद्वानों ने अत्यधिक पदार्थवादी बताया है। तो ये हंटिंग्टन के बारे में जानकारी थी। इसमें लगभग सभी प्रश्न हैं वो शामिल किए हैं, सभी तथ्य हैं वो शामिल किए हैं जो बार बार पूछे जाते हैं या कई बार एग्जाम में आ चुके हैं। तो ये आपको कैसा लगा इसके संदर्भ में हमें ज़रूर बताइए। ये आप लिख सकते हैं नोट्स, हमें कमेंट में जो है इसके बारे में बताइए, और आप कौन सा टॉपिक है उसके नोट्स चाहते हैं या पढ़ना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। धन्यवाद।